हेलो एवरीवन, नमस्कार सभी को। आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Gangakitchenrecipe में। आज हम बनाएंगे Haryana का जो पारंपरिक साग होता है वो और bajre ki Roti। यह सर्दियों में अक्सर सभी घरों में बनाया जाता है Haryana में। तो आज मैं आपके साथ इसकी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये बहुत सिंपल तरीके का साग होता है और बहुत टेस्टी होता है। आप एक बार बनाकर खाना, आपको ये बहुत पसंद आएगा। साग के लिए मैंने ये लहसुन लिया है। लहसुन इसमें थोड़ा ज़्यादा पड़ता है तो मैंने ये लहसुन को छील कर ले लिया है। और ये थोड़ा अदरक है, ये मैंने अदरक का एक टुकड़ा लिया है और छः से सात हरी मिर्चें लिए हैं, क्योंकि इसमें लाल मिर्च का इस्तेमाल नहीं होता। तो मैंने ये साग में लिया है palak और bathua। Palak और bathua दोनों सेम क्वांटिटी के हैं, जितनी palak है उतना ही bathua है। और उनको मैंने धोकर अच्छे से काट लिया है। तो आप देख सकते हो मैंने बारीक साग काट कर लिया है। अब मैं क्या करूँगी कि एक कुकर में साग को डाल दूँगी और उसके अंदर मैंने आधा कटोरी से भी बहुत थोड़ा सा पानी डाला है। साग को कुकर में उबाल लेंगे। दो कटोरी bajre का आटा एक बड़े परात में डाल लेंगे और उसमें डालेंगे आधा चम्मच नमक। ये मैंने गुनगुना पानी लिया है जिससे मैं आटे को गूंदूंगी। तो हम थोड़ा-थोड़ा पानी करके ही आटे को गूंदेंगे। पानी हम थोड़ा-थोड़ा डाल के ही आटे को गूंदेंगे। एकदम से सारा पानी हम नहीं डालेंगे क्योंकि आटा बहुत जल्दी ही पतला हो जाएगा, वरना तो हम हिसाब से ही आटा गूंदेंगे। जैसे होता ना कि आटा सेम वैसे ही गूंदता है, बल्कि गेहूं के आटे के जैसे, बल्कि उससे जल्दी आटा गूंदता है और बहुत अच्छा गूंदता है। और इससे क्या है कि बहुत हमें ना तो नरम गूंदना है ना ही ज़्यादा हार्ड आटे को लगाना। तो देखिए सेमी डो मेरा बनकर तैयार हो गया है। अब मैं एक कढ़ाई लूँगी और कढ़ाई में हमें कोई तेल या कोई घी नहीं डालना है, बस ऐसे ही गर्म करना है कढ़ाई को। अब मैंने जो साग उबाल के लिया था वो ये है, मैं इसको पूरे को ही साग को उसके अं-, कढ़ाई के अंदर डाल दूंगी और ये आलू मैशर से उसको गरम गरम में ही मैं, मैं मैश कर दूंगी सारा। तो आप देख सकते हो बहुत ईजिली ये मैश हो रहा है क्योंकि साग अच्छे से कुक हो गया है। अब क्या है कि आप यहाँ पर जिसमें साग आपने उबाला है, चाहे वो कुकर हो चाहे भगोना हो, आप उसमें भी साग को मैश कर सकते हो। बाकी कोई और बर्तन आपके गंदे नहीं होंगे। लेकिन मुझे आपको दिखाना था, इसी वजह से मैं कढ़ाई में इसको बना रही हूँ। तो हम साग को देखो कितने अच्छे से हमने साग को मैश कर लिया है, आप देख सकते हो। अब ये, ये अदरक लहसुन का पेस्ट बनाकर ले लिया है हमने। ये हम साग के अंदर डालकर साग को अच्छे से चला लेंगे और गैस को लो हीट पर ही रखेंगे ताकि साग हमारा जले ना, क्योंकि इसके हमने साग के अंदर तेल का या घी का इस्तेमाल नहीं किया है। तो इसीलिए शुरू में हम सा, साग जब हम पकाएँगे हल्का सा तो हम गैस को लो हीट पर ही रखकर पकाएँगे। वैसे इस स्टेज पर साग को ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने साग ऑलरेडी उबाल कर लिया हुआ है। तो इसके अंदर केवल वो हरी मिर्च और अदरक लहसुन का पेस्ट डाला था, उसका थोड़ा सा फ्लेवर कच्चा ना रहे, इसी वजह से थोड़ा सा मैंने इसे पकाया है। अब आपको हम ऐसे ही छोड़ देंगे और हम एक बड़े बर्तन में छाछ लेंगे दो गिलास। ये मैंने दो गिलास छाछ ली है, ये मार्केट की छाछ है, आप घर की भी इस्तेमाल कर सकते हो। ये मैं एक कटोरी में बाजरे का आटा ले लूँगी, इसमें से मैं तीन चम्मच बाजरे का आटा छाछ में मिला दूँगी। अब आप देख सकते हो, मैंने तीन चम्मच आटा बाजरे का छाछ में डाल दिया है। अब एक विस्कर की हेल्प से और आटे के साथ छाछ को मिक्स कर देंगे। तो अच्छे से मिक्स कर देंगे कि इसमें कोई लम्स ना रहे। हरियाणा में आलन भी बोलते हैं। अभी हमें छाछ के साथ पानी ऐड नहीं करना है, केवल छाछ ही लेनी है और उसी के साथ हमें आटे को मिक्स करना है। अब देखिए, आप देख सकते हो कि बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है हमारा छाछ के साथ आटा। हम क्या करेंगे कि जो मिक्सचर हमने छाछ का बनाया है उसको हम साग के अंदर ऐड कर देंगे। जब हम मिक्सचर साग में डालेंगे उस टाइम पे क्या है कि गैस को हम लो हीट पर ही रखेंगे। उसके बाद जब डाल देंगे, थोड़ा चला लेंगे, उसके बाद हम इसे मीडियम हीट पर कर लेंगे। तो क्योंकि अगर शुरुआत में ही हमें इसको गैस को तेज़ रखेंगे ना तो छाछ फट सकती है। तो अब हम लगातार चलाएँगे क्योंकि छाछ फटने का पूरा अंदेशा रहता है जब तक एक उबाल ना आ जाए। तो अब आप देख सकते हो कि साग पहले से थोड़ा ठीक होना शुरू हो गया है। इसमें बाजरे का आटा डलता है और इसमें छाछ डलती है। इसके अलावा इसमें कुछ नहीं, ना कोई मसाला ऐड होता है और ना कोई तड़का लगता है। आप अगर ये आपकी चॉइस के ऊपर है, अगर आप साग में तड़का लगाना चाहते हो तो आप इसमें जीरा हींग का तड़का भी लगा सकते हो। लेकिन मैं इसे पारंपरिक तरीके से बना रही हूँ, जैसे कि हरियाणा में बनता है। मैं आपको वैसी ही रेसिपी इसकी शेयर कर रही हूँ आपके साथ में। तो देखिए आप साग थोड़ा सा गाढ़ा होने लग गया है, इसमें उबाल भी आ गया है। लेकिन अभी जब तक इसमें अच्छे से उबाल नहीं आ जाता, हम इसको चलाना बंद नहीं करेंगे। बस इसमें यही एक स्टेप बहुत ज़रूरी है कि हम साग को लगातार चलाते रहें, क्योंकि एक तो बाजरे का आटा है जो कि तले से लग सकता है और छाछ है जो कि फट सकती है। तो अभी उबाल आ रहा है तो अच्छे से उबाल आ जाएगा, उसके बाद हम पाँच से दस मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे, लेकिन अभी हम चलाना बंद नहीं करेंगे। तो कई लोग क्या करते हैं कि इसमें तड़का भी यूज़ करते हैं और लाल मिर्च का भी इस्तेमाल करते हैं। मैंने इसमें लाल मिर्च का इस्तेमाल नहीं किया क्योंकि हरियाणा में जब ये बनता है, बनाते हैं लोग, तो उसमें हरी मिर्च केवल इस्तेमाल करते हैं, लाल मिर्च या तड़के का यूज़ नहीं करते वो।
तो आप देख सकते हो कि बहुत अच्छे से इसमें उबाल आ गया है और थिक भी हो गया है। तो अभी हम पाँच से दस मिनट के लिए इसे पकाएँगे क्योंकि बाजरे का आटा पकना बहुत ज़रूरी है। तो पाँच से दस मिनट तो इसे पकने में लगेंगे। जब मेरी मम्मी बनाती थी ना, ये साग बहुत ही टेस्टी होता था। माँ के हाथ से तो टेस्ट ही कुछ अलग होता है, लेकिन मैंने पूरी कोशिश की है आपको इसके एक एक स्टेप बताने की। अब हम क्या करेंगे कि गैस को लो हीट पर कर देंगे और साग को पाँच से दस मिनट खुला ही पकाएँगे नमक डाल के। मैंने इसमें शुरुआत में नमक इसलिए नहीं डाला था क्योंकि छाछ होती है वो फट जाती है। तो इसमें अब मैं एक चम्मच नमक मिला दूँगी और इस नमक को डाल के मिक्स कर देंगे अच्छे से और गैस को लो हीट पर करके और साग को ऐसे ही छोड़ देंगे पकने के लिए अब पाँच से दस मिनट के लिए। अभी जब तक साग पक रहा है तब तक हम रोटी की तैयारी कर लेते हैं। तो मैं रोटी आपको दो तरह से बताऊंगी, एक जिनको रोटी बनानी नहीं आती बाजरे की और एक जो इजली बना लेते हैं। तो एक बड़ी सी पन्नी लेंगे और मैंने देख सकते हो कि बहुत कम आटा लिया है लोई के लिए। अब इसको थोड़ा सा अपने हाथों से ही प्रेस करके हम इसको पन्नी के ऊपर रखेंगे। ना ही मैंने पन्नी में तेल लगाया है और ना ही मैंने इसमें पानी यूज़ किया है। अब हम पन्नी को दूसरी तरफ से इसके ऊपर रख देंगे और हाथों की हेल्प से इसको धीरे धीरे घुमाते हुए हथेली से हल्का हल्का प्रेस करेंगे। अब आप देख सकते हो कि बिल्कुल रोटी ईजिली बनकर तैयार हो गई है। तो मैं आपको अब दिखाती हूँ पन्नी हटा के कि रोटी बहुत आसानी से और बहुत पतली बनी है। लेकिन आपको यहाँ पर मैं एक बात बता देती हूँ कि बाजरे की रोटी पतली ही नहीं बनती, बाजरे की रोटी मोटी ही अच्छी लगती है क्योंकि बाजरा पहले से ही थोड़ा सा क्रिस्पी और करारा होता है। उसको अगर हम ऐसी पतली रोटी बनाएंगे तो वो बिल्कुल पापड़ की शेप में हो जाएगी। तो आप कोशिश करना कि मोटी ही बनाए। अब मैं तवे पे बना के दिखा रही हूँ आपको, लोहे का तवा मैंने यूज़ किया है। अब यहाँ पे मैं आपको नॉन स्टिक पे भी रोटी बनाकर दिखाती हूँ हाथों से। ये मैंने थोड़ा बड़ा ज़्यादा आटा लिया है और हथेली की हेल्प से ही मैंने ना अपनी हथेली में ना तो कोई तेल का यूज़ किया और ना ही आटे पानी का यूज़ किया है और आराम से ही मैंने ईज़िली रोटी को बड़ा कर लिया है दोनों हथेलियों से, उंगलियों की हेल्प से। तो आप देख सकते हो बहुत आसानी से रोटी बन गई है और मैं इसको तवे पे डाल दूंगी। तवे पे डालने के बाद क्या है कि हम इसको तवे पे भी आराम से पका सकते हैं एक कपड़े से और गैस पे भी बना सकते हैं। तो आप देख सकते हो कि मैं कपड़े से भी पका के आराम से पक जाएगी ये और गैस पे भी। लेकिन आप कोशिश करना रोटी को थोड़ा सा मोटा ही बनाएं, पतली ये रोटी अच्छी नहीं लगती है। गैस पे भी आप इजीली इस रोटी को बना सकते हो, लेकिन अगर आपके पास चूल्हा है, अंगीठी है तो आप उस पर भी बना सकते हो। अब आपका बाजरे की रोटी, खाटे का साग बिल्कुल बनकर तैयार है। बहुत अच्छा, बिल्कुल एक ट्रेडिशनल तरीके से मैंने आपके साथ इसे शेयर किया है। आप इंजॉय कीजिए। हरियाणा के डिश को और मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी रेसिपी, मेरी मेहनत पसंद आती हो तो आप मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आप अपना टाइम देकर मेरे वीडियो देखते हैं, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।